स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल uranium Guru Ji के Daily current affair सेशन में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का current affair सेशन। देखते हैं आज के इंपॉर्टेंट current affair क्या हैं। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको मंथली पीडीएफ प्रोवाइड किया जाता है। हाल ही में इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन द्वारा पहली बार एविएशन गैस का निर्यात किसे किया गया है? तो ये किया गया है पप्पू न्यू गुनिया को। ये एक तरीके का फ्यूल होता है और इसका नाम है A B gas hundred L L. इसका प्रयोग होता है <clears throat> basically एक तरीके का पेट्रोल है, सबसे अच्छा वाला पेट्रोल। इसका यूज जो जहाँ पे होता है तो एरोप्लेन हो गया, हेलीकॉप्टर हो गया, तो इन सब में जो फ्यूल पड़ता है यही होता है। बजट 2023-24 के अनुसार आयकर व्यवस्था में कितनी आय को कर मुक्त करने की घोषणा की गई है? तो आंसर इसका हो जाएगा 3 लाख। पहले ये कितना था? तो पहले 2.5 लाख जो होता था इतने पे टैक्स देना पड़ता था, कितना? तो 5%। अभी जो नया बजट पेश हुआ इसके अकॉर्डिंग अगर देखेंगे तो इसको बढ़ा के अब कहाँ कर दिया गया, 0 से 3 लाख तक अगर कोई इनकम है आपका तो इस पर 0% ब्याज यानी टैक्स देना पड़ेगा आपको, नील, कोई नहीं देना पड़ेगा। और अगर 0 से 6 लाख में आपको देना पड़ेगा 5%, 6 से 9 लाख के बीच में आपको देना पड़ेगा 10%, और अगर 9 से 12 लाख तक है तो देना पड़ेगा 15%, और 12 से 15 के बीच में 20%, और अगर 15 लाख से ऊपर का इनकम है तो आपको 30% टैक्स गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा। टाटा स्टील चेस टूर्नामेंट 2023 का खिताब किसने जीत लिया है? तो इसको जीता है अनीश गिरी ने। और अभी भारत के 79 नंबर के अगर ग्रैंड मास्टर पूछा जाए तो ये बने थे प्रणेश यम। और भारत के पहले ग्रैंड मास्टर अगर पूछा जाए पहले नंबर के तो वह है विश्वनाथन आनंद। और भारत की पहली महिला अगर ग्रैंड मास्टर पूछा जाए तो वो है यस विजय लक्ष्मी। हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल ने कौन सी स्थापना दिवस मनाई है? तो यह 47 नंबर का मनाया गया है। और मनाया कब जाता है? तो 1 फरवरी को। और दुनिया में सबसे लंबा जो कोस्ट बाउंड्री बनाता है जो देश यानी समुद्री तटीय, वो है कनाडा। और अगर भारत में पूछा जाए तो ये सबसे बड़ा जो कोस्ट बाउंड्री बनाता है वो गुजरात है। हाल ही में भारतीय सेना ने संयुक्त सैन्य अभ्यास त्रिशक्ति प्रहार का आयोजन कहाँ पर किया है? तो इसका आयोजन हुआ है वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल में। वहाँ के मुख्यमंत्री इस समय है ममता बनर्जी, और वहाँ पे जो गवर्नर है वो है सी वी आनंद। ये अभी हाल ही में बने हैं। इसके पहले यहाँ पे जो गवर्नर थे वो भारत के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ थे, तो अब बने हैं सी वी आनंद। कैपिटल यानी राजधानी यहाँ की है कोलकाता। और अगर ये पूछा जाए कि भारत का पहला अंडर वाटर मेट्रो कहाँ पे स्टार्ट हुआ तो वो भी कोलकाता में। और कहाँ पे, कोलकाता में किस नदी पे? तो हुगली नदी के नीचे स्टार्ट हुआ है ये।
और हाल ही में ताड़ के तेल की खेती के लिए किस राज्य की सरकार ने पतंजलि फूड के साथ समझौता किया है? तो ये नागालैंड की सरकार ने किया है। वहाँ के जो सीएम है इस समय वह है नेफियो रियो, और वहाँ की कैपिटल क्या है? कोहिमा, और वहाँ पर जो गवर्नर है वह है जगदीश मुखी। और हाल ही में मॉडल जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। तो आज का current affair का सेशन यहीं पे समाप्त होता है। तो मिलेंगे कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।